नमस्कार, स्वागत है आप सबका studyiq ias के इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है वसु कटारा। टॉपिक जो हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं, हम ये सीरीज इंडियानॉमिक सीरीज जो कर रहे हैं उसमें 60 से ज्यादा लेक्चर हो चुके हैं, जिसमें आज हम Five Year Plans के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। पंचवर्षीय योजना इसे हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में Five Year Plans कहते हैं, जो कि हमारे UPSC civil service exam prelims और मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। Five Year Plans के अंदर हम देखेंगे भारत के टोटल बारह, ट्वेल्व Five Year Plans हुए हैं, starting with the 1951 to 56 Five Year Plan which was the first Five Year Plan. Bharat में सरकार ने पांच पांच साल की योजनाओं को बनाकर, प्लान्स को बनाकर हमारे देश के अंदर प्रॉपर एक प्लानिंग का सिस्टम बनाया। फर्स्ट Five Year Plan 1951 से 56 तक आया और आखिरी टोटल 12 आए हैं। ट्वेल्थ Five Year Plan अभी हमारा 2012 से 2017 तक चला। इस दौरान देश में पांच पांच साल के 12 टोटल प्लान्स आए हैं। हम इस सेशन के माध्यम से इन Five Year Plans को समझेंगे। आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम वसु कटारा studyiq पे कनेक्ट हो सकते हो। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है। UPSC की सीरियस प्रिपरेशन करना चाहते हो, यहाँ पर आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे और हमारे क्वेश्चंस मिलेंगे प्रैक्टिस करने के लिए। This is the Telegram group. Instagram ID is Vasu dot Katara, ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। सबसे पहली बात, इंडिया में, आजाद भारत में नेहरू जी की कैबिनेट के तहत एक बहुत बड़ा फैसला लिया गया कि इंडिया भी उसी प्लानिंग मॉडल को फॉलो करेगा जो रशिया के अंदर यूएसएसआर, आज तो आप रशिया कहते हो, उस टाइम पे यूएसएसआर कहते थे। यूएसएसआर के अंदर जो मॉडल फॉलो हो रहा है उसी मॉडल को इंडिया में भी आजादी के बाद फॉलो किया जाएगा, जैसे हम कहते हैं Five Year Plans का या प्रॉपर प्लानिंग का मॉडल। इंडिया में ग्रोथ जो है उन Five Year Plans के तहत होती थी। बेसिकली क्या था, हर प्लान में टारगेट बना दिया जाता था जो हासिल करना है सरकारों को, उनको हासिल करने के लिए कितना पैसा चाहिए, क्या-क्या सरकार इनिशिएटिव लेगी, वो पहले ही प्री डिसाइडेड होता था, डिसाइड किया जाता था पहले से ही। एक बार डिसाइड कर दिया फिर उसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जाती थी। गवर्नमेंट कितना इनकम कमाएगी, उस इनकम को कमाने के लिए कितना खर्चा करना होगा, ये सब पहले से ही डिसाइड किया जाता था। Starting with the first Five Year Plan, सबसे पहला Five Year Plan, पहली पंचवर्षीय योजना आई 1951 से 56 के बीच में। ये वो 5 साल का समय था। इसने फोकस किया इंडिया के अंदर इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए। भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल लाल नेहरू जी ने पार्लियामेंट में इसको पेश किया था। इसी टाइम पर एक बड़े फेमस इकोनॉमिस्ट हैं जिनका नाम है के एन राज, उन्होंने ये कहा कि हम अपने पहले Five Year Plan के तहत चाहते थे तरक्की करें काफी तेजी से एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, एग्रीकल्चर को देश की बैकबोन बनाए। अब देखिए एग्रीकल्चर, खेती करनी है, खेती करने के लिए क्या चाहिए आपको? पानी चाहिए। तो उसके लिए सरकार ने इरिगेशन प्रोग्राम शुरू करे, इरिगेशन प्रोग्राम शुरू करे जिसमें कई सारे डैम बनाए, बांध बनाए। आपने भाखड़ा नांगल डैम सुना होगा, वो डेवलप करना शुरू किया था। तो इनके लिए सरकार ने काफ़ी ज़्यादा फंड्स प्रोवाइड करे, फंड्स एलोकेट करे, ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर एक टर्न अराउंड आ सके। टारगेट था हमारा, क्योंकि आपको हर प्लान के अंदर टारगेट मीट हुआ या नहीं हुआ इसके बारे में एक आइडिया होना चाहिए। टी मतलब टारगेट। टारगेट था हमारा 2.1%, जहां पे हमारा ज्यादा फोकस था एग्रीकल्चर की ग्रोथ के लिए। 2.1% वाज द टारगेट और हमने हासिल किया बम्पर 3.6%। कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं that it was a shot in the dark, बस तुक्का मारा और लग गया। जो फर्स्ट Five Year Plan था, पहली पंचवर्षीय योजना, इसमें दो बड़े फेमस इकोनॉमिस्ट रहे हैं, हैरोड एंड डोमार। उनके इकोनॉमिक मॉडल के आधार पर यह प्लान बनाया गया, इसलिए इसको हैरोड डोमार मॉडल कहा जाता था। इन्होंने कहा सरकार को अपनी सेविंग्स बढ़ानी चाहिए, सरकार अगर खर्चा कर रही है तो ज्यादा से ज्यादा खर्चा करके पैसा कमाए सरकार, इसका प्रयास गवर्नमेंट को करना चाहिए। Such initiative has to be started by the government. तो फर्स्ट Five Year Plan को हैरोड डोमार प्लान की कैटेगरी में रखा और इसने काफी सारे चेंजेस करने की कही, इन्वेस्टमेंट करने की कही एग्रीकल्चर सेक्टर में। इसलिए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारने के लिए इंडिया के अंदर डैम्स क्रिएट किए गए, बांध बनाए गए। यही टाइम पीरियड था जब सरकार ने जीडीपी की ग्रोथ को ज्यादा बढ़ाने की कोशिश करी। इसी टाइम पर IIT, Indian Institute of Technology बनाने का फैसला लिया गया at the end of the first Five Year Plan. तो आप याद रख सकते हैं कि आईआईटीज डेवलप किए जाएंगे इंडिया में। आपको पता है पहला आईआईटी कहाँ बना था? बंगाल के खड़गपुर के अंदर। एक्चुअली वो अंग्रेजों के टाइम की एक जेल होती थी, अंग्रेजों के टाइम की एक जेल होती थी और उसी जेल में डेवलप किया गया था आईआईटी। अच्छा, बाय the way, कुछ क्वेश्चन लोग, लोग क्वेश्चन लिख रहे हैं, बीच में लिख रहे हैं कि सर क्वेश्चन पूछना है, आप अगर कोई डाउट पूछना चाहते हो तो यहाँ पे आके पूछ लीजिएगा, वरना अभी क्लास डिसरप्ट हो जाएगी। टेलीग्राम है मेरा वसु कटारा studyiq और Vasu dot Katara is the Instagram ID, जहां पे आप मुझसे आके पूछ सकते हो, ताकि पूरी क्लास डिस्टर्ब ना हो। सारे सवाल मैं यहाँ ले लूंगा आपके। और क्या सवाल बन सकता है? फर्स्ट Five Year Plan में यह कहा जा सकता है कि ज्यादातर फोकस इंडस्ट्री की ग्रोथ पे था। गलत, ज्यादातर फोकस एग्रीकल्चर पे था। सिर्फ एग्रीकल्चर पे नहीं, लोगों को सस्ते मकान मिल सके, लोगों को अफोर्डेबल हाउसिंग मिल सके। क्यों? खास तौर पे ये वो टाइम था जहां पे पाकिस्तान से रेफ्यूजीज इंडिया की तरफ आ रहे थे। अब उनको रहने के लिए जमीन देनी है, रिहेबिलिटेट करना है, अच्छी मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है, एजुकेशन प्रोवाइड करनी है।
ये बात ध्यान रखिएगा, पार्टीशन का जख्म जो था वो बहुत ज़्यादा गहरा चुका था, इसलिए हम एग्रीकल्चर को ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करना चाहते थे। We wanted to develop the primary sector, please remember this. इसी वजह से आपको देखने मिलेगा यही वो टाइम पीरियड था जहां पे एक तरफ एग्रीकल्चर को बूस्ट करने की बात करी, एजुकेशन को बूस्ट करने की बात करी। एजुकेशन को सुधारने के लिए आईआईटी बनाए गए थे, Indian Institute of Technology, higher education colleges, colleges को खोलने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? पैसा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? सरकार की परमिशन। सरकार पैसा भी देगी, परमिशन भी देगी, उसके लिए यूजीसी बनाया गया, University Grants Commission. So all these changes were created in the first five year plan. पहला Five Year Plan जो था 1956 तक एंड तक आते आते, इस Five Year Plan प्लान के एंड तक आते आते पांच आईआईटी इस्टेब्लिश किए गए और एजुकेशन को सुधारने के लिए यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन बनाया गया। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का काम था कि ग्रांट देना, पैसा देना, अनुदान देना, असिस्टेंस देना अलग अलग इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की एक्टिविटीज को बढ़ावा देने के लिए in the area of education, because लोग पैसा कमाएंगे क्यों? जब उनके पास एजुकेशन अच्छी होगी। तो आप चाहते हो देश में लोग ज़्यादा पैसा कमाएं तो उन्हें ज़्यादा अच्छी एजुकेशन भी देनी चाहिए। तो ये सारे ऑब्जेक्टिव थे। सम अप करता हूँ, फर्स्ट Five Year Plan में रेफ्यूजीज जो पाकिस्तान से आ गए थे उनको रिहेबिलिटेट करने का कहा, एग्रीकल्चर को डेवलप करने की बात कही, आत्म आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने की बात कही। हैरोड डोमार मॉडल पे आधारित था जो सेविंग्स को बढ़ाना देना चाहता था आज़ाद भारत के लिए। एग्रीकल्चर पे फर्स्ट Five Year Plan का ज़्यादा एम्फेसिस था। पांच आईआईटीज बनाए गए थे, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन बनाया गया था, टारगेट था 2.1 परसेंट का, अचीव कर लिया गया 3.6 परसेंट। ये कहानी है, ये दास्तान है पहली पंचवर्षीय योजना जो 1951 से 1956 तक चली। ये बात याद रखिएगा। आगे चलते हैं, आगे नेक्स्ट हम Five Year Plan पे चलते हैं। The second five year plan वो 1956 से 61 तक चला। यहाँ पे सरकार ने अपना ओरिएंटेशन बदल लिया, हमने एग्रीकल्चर से थोड़ा फोकस चेंज किया और इंडस्ट्रीज की ग्रोथ और डेवलपमेंट पे फोकस करना शुरू किया। एग्रीकल्चर से अपना फोकस हमने रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ करने की कोशिश की कि इंडस्ट्रीज से हम रैपिड तरीके से, तेजी से इंडस्ट्रियलाइजेशन के रास्ते पे जाने की कोशिश करें, इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ावा देने की कोशिश करें, rapid industrialisation of the Indian industries. कोई तो व्यक्ति होगा जिनके मार्गदर्शन में ये सब काम हो रहा होगा। भारत सरकार ने बड़े फेमस इकोनॉमिस्ट थे P C Prashant Chandra Mahalanobis, P C Mahalanobis.
इनका नाम था। पीसी महालनोबिस जी ने प्लान बनाया जिसके तहत सेकंड Five Year Plan बना इंडिया में। ऑब्जेक्टिव था स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन। कृषि प्रधान देश, एग्रीकल्चर डोमिनेंट कंट्री, जहां पे एग्रीकल्चर ही में ही ज्यादातर लोग इन्वॉल्व थे, उनको आप ज्यादा से ज्यादा इंडस्ट्रीज की तरफ ढकेलो, फैक्ट्रियां खोलो, दूसरे देशों से आप अलग अलग चीजें मंगाते हो, स्टील दूसरे देश से खरीदते हो, आयरन दूसरे देश से खरीदते हो, क्यों ना उन्हें इंडिया में डेवलप किया जाए। इसी के लिए एक स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए, ढांचे में बदलाव करने के लिए, इकोनॉमिक पैटर्न में बदलाव करने के लिए ये सारा काम किया गया। स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए ये काम किया गया, पूरे ढांचे में बदलाव करने के लिए काम किया गया। सरकार ने इसके लिए कई सारे इनिशिएटिव शुरू करे। सरकार ने कई सारी बाहर से मंगाई जा रही चीजों के ऊपर जो इंडिया में आती थी टैक्सेस लगाया। क्यों? सोचो, इंडिया के अंदर बाहर से जो चीजें आ रही हैं, विच इंडियंस आर इंपोर्टिंग, उन पर टैक्स बढ़ा दिया। फिर क्या होगा? फिर उनसे वो प्रोडक्ट हो जाएंगे एक्सपेंसिव, महंगे। और जब वो एक्सपेंसिव हो जाएंगे, जब वो महंगे हो जाएंगे, तब आपको देखने मिलेगा इंडिया के अंदर लोग बाहर के बने हुए प्रोडक्ट्स ना खरीद कर इंडिया में डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड प्रोडक्ट्स खरीदेंगे, जो डोमेस्टिकली इंडिया में बनाए गए हैं, डोमेस्टिकली जो कि इंडिया में बनाए गए हैं, भारत में प्रोड्यूस किए गए हैं। टारगेट था 4.5% का कि हम इतना तो हासिल कर ही लेंगे। पिछली बार की परफॉर्मेंस, पिछले Five Year Plan की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी थी, हमने थोड़ा हल्का परफॉर्म किया। Actually 4.27% was the rate of performance which we received. ये हमें देखने मिला, 4.27% हमें देखने मिला सेकेंड Five Year Plan के तहत आपको देखने मिलेगा। तो सेकेंड Five Year Plan में सरकार ने कहा तेजी से इंडस्ट्रीज को बढ़ावा देंगे। पीसी महालनोबिस जी के मॉडल को फॉलो किया इकोनॉमिक डेवलपमेंट के। क्या मॉडल था? उन्होंने कहा था तुरंत स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन करो, ढांचे को बदल दो। एग्रीकल्चर पे सारा पैसा लगाने से अच्छा है आप डेवलप करो इंडस्ट्रीज को, फैक्ट्रियों को, लोगों को नौकरियां मिलेंगी। दूसरे देशों से जो सामान खरीदते हो उसे खरीदने की बजाय इंडिया में बने गए सामान को खरीदोगे। बाहर से इंपोर्ट करने की बजाय इंडिया में इंडियन मेड प्रोडक्ट्स खरीदोगे, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स खरीदोगे। इंडिया के बने हुए प्रोडक्ट्स लोग ज़्यादा खरीदें, उसके लिए टैक्स लगाया गया। इंडियन मेड प्रोडक्ट्स सस्ते हो जाएं, फॉरेन मेड प्रोडक्ट्स महंगे हो जाएं, इसलिए फॉरेन मेड प्रोडक्ट्स पे टैक्स लगाया गया। जिससे क्या होगा? जिससे फॉरेन मेड प्रोडक्ट्स जो इंडिया में आते हैं महंगे हो जाएंगे, उनको ना खरीद के भारतीय इंडियन मेड प्रोडक्ट्स खरीदेंगे। फैक्ट्रीज इंडिया में ओपन हुई, बिल्कुल हुई। इस टाइम पे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स बनाए गए, HEP बनाए गए। इंडिया में फैक्ट्रियां सेटअप हुई, भिलाई, दुर्गापुर, और रौरकेला के अंदर, भिलाई, दुर्गापुर और रौरकेला के अंदर। आपका होमवर्क है, इन सारे शहरों के बारे में बताओ ये कौन से कौन से स्टेट्स में आते हैं, जहां पर भिलाई सोवियत यूनियन की मदद से, दुर्गापुर ब्रिटेन या यूके की मदद से और राउरकेला वेस्टर्न जर्मनी की मदद से हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स और स्टील प्लांट ओपन करे इन जगहों पे। हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का मतलब होता है जहां पे पानी से बिजली बनाई जाती है और यहाँ पर स्टील प्लांट बनाए गए थे, तो अब स्टील इंडिया में मैन्युफैक्चर होगी। स्टील मैन्युफैक्चर करने के लिए आपको कोयला चाहिए, कोयला का भी प्रोडक्शन बढ़ा, हमने रेलवे की कनेक्टिविटी भी बेहतर करी और इंडिया के नॉर्थ ईस्ट पार्ट को, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट पार्ट को इंडिया के बाकी हिस्सों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करी ताकि इंडिया के साथ प्रॉपरली नॉर्थ ईस्ट इंडिया का कनेक्ट हो सकता है। इस टाइम पे हमारे साथ प्रॉब्लम ये थी, हमारे पास ना फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस हो गई थी, जिसका मतलब है हमारे पास डॉलर या दूसरे देशों की करेंसी नहीं बची थी। जैसे हम यूएस से कुछ खरीदना चाहते हैं तो हमारे पास यूएस की करेंसी होनी ज़रूरी है ना। इंडिया दूसरे देशों की करेंसी रखेगा तभी तो उनके साथ ट्रेड कर पाएगा। हमारे पास करेंसी की शॉर्टेज हो गई थी। इसके बाद जो थर्ड Five Year Plan आता है वो सबसे अनफॉर्चुनेट था। अनफॉर्चुनेट क्यों? क्योंकि इस टाइम पर इंडिया दो अलग अलग वॉर से गुजरा, युद्ध से गुजरा। ये इंडिया के सबसे अनस्टेबल पीरियड में से एक था। 1961 से 66 दो बड़े बड़े प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हो जाती है। जवाहरलाल नेहरू की पहली डेथ होती है, उनके बाद लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ हो जाती है। 1962 में इंडिया और चाइना की वॉर होती है, चाइना हम पे अटैक कर देता है, एग्रेशन करता है। 1965 के अंदर पाकिस्तान को लगता है कि वो भी हमें हर, हमसे लड़ पाएगा, हम हमसे जीत पाएगा, बट पाकिस्तान को हम सबक सिखाते हैं। ये वही टाइम था जब देश में अकाल पड़ा हुआ था। तो अभी फिलहाल जिनकी डेथ हुई है कुछ दिन पहले, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, एम एस स्वामीनाथन जी, वो इंडिया के अंदर उसी टाइम पर ग्रीन रेवोल्यूशन इंट्रोड्यूस करते हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था इंडिया के वेस्टर्न पार्ट के अंदर, जिसमें हरियाणा, जिसमें पंजाब और जिसके अंदर आज का फिलहाल का जो वेस्टर्न यूपी का एरिया है, मुजफ्फरनगर और उसके आसपास के इलाके, इन एरियाज के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति आई। इन्हीं एरिया को चूज किया क्योंकि यहाँ के किसानों के पास ज़मीनें बड़ी थी, लार्जर लैंड पार्सल था, यहाँ के किसान रिस्क लेने के लिए तैयार थे और जेब में उनके पैसा था, जिस पैसे को खर्च करके वो ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क लेकर एग्रीकल्चर पे लगा सकते थे। ग्रीन रेवोल्यूशन के तहत हमने हाई यील्डिंग वैरायटी वाले सीड्स पेश करे। हाई यील्डिंग वैरायटी वाले सीड्स को हाइब्रिड सीड्स भी कहते हैं, ये हमने पेश करे, जिनको ड्वार्फ वैरायटी भी कहते हैं, जिनको ड्वार्फ वैरायटी भी कहते हैं। इस वैरायटी के सीड्स हमने इंडिया के अंदर प्रेजेंट करे, जहाँ पे हरियाणा, पंजाब और वेस्टर्न यूपी में हमारा राइस और वीट का प्रोडक्शन पहले से बढ़ा, धीरे धीरे बढ़ा और इंडिया आज आत्मनिर्भर बन पाया है।
60 मिलियन मैट्रिक टन अनाज एक टाइम पे हम उगाते थे आज़ादी के बाद, आज उसे मल्टीप्लाई करके 300 metric ton, million metric ton अनाज इतना इंडिया उगा पा रहा है। पहले दूसरे देशों से खरीदता था। अमेरिका हमें इसी समय एक अपने असिस्टेंस प्रोग्राम के तहत पब्लिक लॉ 480, पी एल 480, ये क्या है? ये किस्म है, ये एक किस्म है अनाज की, फूड ग्रेन्स की, जो कि वहां पे जानवरों को, सुअरों को, पिग्स को फीड किया जाता था, अनाज के तौर पे दिया जाता था ताकि पिग्स जो है, सुअर जो है वो मोटे ताज़े हो सके और उनके मीट को, जिसे हम पोर्क कहते हैं, अमेरिका में खाया जा सके। वो उसी वैरायटी के वीट को इंडिया को दे रहे थे। सोचिए हमारे बारे में कितना लो सोचते थे वो, और उस वैरायटी के वीट को इंडियंस को देकर उनकी यही इच्छा थी कि हमें मदद करने के नाम पे ह्यूमिलिएट करें, और ये किस्म का अनाज इंडिया में दिया जा रहा था, पी एल 480, इंडिया के मदद के नाम पर। We were heavily dependent on foreign aid and foreign assistance. तो एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करना हमारी जिम्मेदारी थी, इसीलिए हमने ग्रीन रेवोल्यूशन लेकर आए, वीट के प्रोडक्शन को बढ़ाया, राइस के प्रोडक्शन को बढ़ाया। स्टेट गवर्नमेंट को और भी डेवलपमेंट की जिम्मेदारी दी गई। सेंटर गवर्नमेंट ने कहा हम सब कुछ खुद से नहीं कर पाएंगे, स्टेट गवर्नमेंट्स आपको भी कंट्रीब्यूट करना होगा, specially in the area of education. अपने स्कूल्स बनाओ, कॉलेजेस बनाओ, हायर एजुकेशन को बढ़ावा दो, तभी देश कोई तरक्की कर पाएगा। एग्रीकल्चर में वैसी क्राइसिस थी, इसीलिए लाल बहादुर शास्त्री जी ने इस टाइम पे नारा दिया, जय जवान जय किसान। इसी टाइम पे नारा दिया। जवान क्यों? क्योंकि बॉर्डर पे वो लड़ रहे थे, पहले चाइना के साथ फिर पाकिस्तान के साथ, उन्हें मनोबल देने के लिए, उन्हें कॉन्फिडेंस देने के लिए। जय किसान क्योंकि जो खेतों में एग्रीकल्चरिस्ट काम कर रहे थे उनको मोटिवेशन देने के लिए। तो ये जय जवान जय किसान का नारा दिया जाता है because of the consistent wars and the agriculture crisis happening. कई सारे डैम इस टाइम पे बनाए गए हमारे देश में, सीमेंट फैक्ट्री, फर्टिलाइजर फैक्ट्री इस टाइम पे बनाई गई। खाने पीने की चीज़ें कम उग रही थी, और जब किसी भी फूड क्रॉप की क्वांटिटी ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं हो पाती है, डिमांड ज़्यादा होती है उसकी सप्लाई के मुकाबले, तब वो फूड ग्रेन महंगे होने लगते हैं। और इसी टाइम पर हमें देखने मिला दैट इन्फ्लेशन वॉज राइजिंग, महंगाई बढ़ती जा रही थी, खासतौर पे खाने पीने की चीज़ों के अंदर, फूड प्राइसेस के अंदर महंगाई बढ़ती जा रही थी, इंक्रीज होती जा रही थी, और हमारा रुपया कमज़ोर होता जा रहा था डॉलर के मुकाबले। रुपए की वैल्यू कमज़ोर होती जा रही थी, वीक होता जा रहा था रुपया डॉलर के मुकाबले, डॉलर स्ट्रांग हो रहा था। हमने अब तक अपने लेक्चर्स में पढ़ा है एक कॉन्सेप्ट जिसको हम कहते हैं करेंसी डिवैल्यूएशन। हमारे रुपये को डीवैल्यू किया गया था। डीवैल्यूएशन का मतलब है जानबूझकर रुपए को कमजोर करना, डॉलर को मजबूत करना, ताकि फॉरेनर्स हमारे देश में आके इन्वेस्ट करें, हमारे देश से सामान खरीदें। तो हमने रुपए को डीवैल्यू किया पहली बार 1966 के अंदर, जिसका मतलब है रुपए को पहली बार खुद से हमने कमजोर किया। ऑटोमेटिकली अगर रुपए की वैल्यू डॉलर के मुकाबले कमजोर होती है तो उसे आप कहते हैं डेप्रिसिएशन ऑफ इंडियन रूपी। और जब आरबीआई मतलब सरकार के कहने पर रिजर्व बैंक, भारत का सेंट्रल बैंक, रुपए की वैल्यू वीक करे, डॉलर की वैल्यू स्ट्रॉन्ग करे, तो उसको कहते हैं डीवैल्यूएशन ऑफ करेंसी। और थर्ड Five Year Plan में इंडियन करेंसी को डीवैल्यू किया। एग्रीकल्चर पे पहले ही मार लग रही थी हमें, हमें मदद मांगनी पड़ी अलग अलग इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से, जहां पर पहली बार आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड नाम की इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो यूनाइटेड नेशंस के अंदर आती है, वर्ल्ड बैंक का तो सबने नाम सुना है, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ जुड़वा ऑर्गेनाइजेशन है, एक साथ बनाई गई थी। तो इस टाइम पर वर्ल्ड बैंक की तरह आईएमएफ जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने हमें फाइनेंशियल हेल्प करी, हमें पैसा उधार पे दिया। इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिसिटी के डेवलपमेंट के लिए हमने जिम्मेदारी दी स्टेट गवर्नमेंट्स को कि ज़रा अपने स्टेट के अंदर, अपने राज्यों के अंदर इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन को बढ़ावा दो, आप इंडियन स्टेट्स के अंदर एजुकेशन को बढ़ावा दो। ये स्टेट्स को जिम्मेदारी दी गई, स्टेट गवर्नमेंट को, कि सेंटर गवर्नमेंट ही सारा पैसा क्यों लगाए भाई, स्टेट गवर्नमेंट्स को भी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलनी चाहिए एजुकेशन के सुधार की, पढ़ेगा भारत तभी बढ़ेगा भारत, और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने की उन एरियाज में जहां तक आज बिजली नहीं पहुंच पाई है। तो इस टाइम पे थर्ड Five Year Plan में ये नेसेसरी चेंज हुए, सुधार हुए। ड्रॉट, अकाल, सूखा पड़ा हुआ था, बारिश जितनी एक्सपेक्टेड थी उतनी हो नहीं रही थी, इसलिए हमने जो टारगेट किया था 5.6% की ग्रोथ का, क्या वो मीट हो पाया? अजी आधा भी मीट नहीं हो पाया। हमारा टारगेट एक्चुअली में 2.4% ही मीट हो सका। हमारा टारगेट था 5.6%, पर हम एक्चुअली टारगेट पूरा कर पाए 2.4%, माफ कीजिएगा 2.4% का हमारा टारगेट था। आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देंगे, पर आत्मनिर्भरता देश में आ ही नहीं पाई। अलग अलग वॉर्स की वजह से, फेमाइन की वजह से इंडिया डेवलप हो ही नहीं सका। पर चलो एटलीस्ट हमने ये कहा कि स्टेट गवर्नमेंट तुम जिम्मेदारी संभालो, किसानों हमारे देश में अनाज को बढ़ाओ, फूड ग्रेन्स को बढ़ाओ। हमने सबके लिए कुछ ना कुछ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर दी। बट ये एक फेलियर की तरह मानिए, इसको एक फेल्ड प्रोग्राम की तरह मानिए।
थर्ड Five Year Plan 1966 में खत्म होना था, बट आपको देखने मिलेगा एक बड़ी प्रॉब्लम ये हो गई कि भारत के दो प्रधानमंत्री बैक टू बैक उनकी डेथ हो जाती है और बैक टू बैक डेथ हो जाने की वजह से थर्ड Five Year Plan को फेल्ड Five Year Plan माना जाता है। गवर्नमेंट कहती है कि अब थोड़ा रुक जाते हैं, ज़रा देखते हैं इस Five Year Plan के मॉडल में ही कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, और उस टाइम पीरियड को प्लान हॉलिडे कहा जाता है, जिस टाइम पर कोई Five Year Plan नहीं बना, कोई प्लान नहीं बनाया गया। सालाना तौर पर एनुअल बेसिस पर 1966-67, 1967-68 और तीसरा 1968 से 69, इन तीन सालों के लिए, इन तीनों ईयर्स के लिए आपको देखने मिलेगा एक प्लान हॉलिडे क्रिएट किया गया था, जहां पे आपको देखने मिलेगा इन तीन साल तक हमारे एग्रीकल्चर के खराब होने की वजह से, वॉर्स मल्टीपल युद्ध होने की वजह से हमने प्लान्स उस टाइम पे सोचा थोड़ा टाइम रुक जाते हैं, वैसे ही देश में सूखा इतना पड़ा हुआ है, एग्रीकल्चर को रिवैम्प करने की कोशिश करते हैं, इंडस्ट्री को रिवैम्प करने की कोशिश करते हैं। इस टाइम पर हमने ये किया। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि इंदिरा गांधी जी की सरकार के टाइम पे, इस टाइम पे इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, हमें अपने रुपी को और डिवैल्यू करना पड़ा अमेरिका के कहने पर। तो इस टाइम पे डीवैल्यूएशन ऑफ रुपी हुआ, जिस वजह से इंदिरा गांधी जी के ऊपर बहुत सवाल भी उठे कि वो अमेरिका के दबाव में आके अपने रुपए को वीक कर रही हैं डॉलर के बजाय। ये तो नहीं होना चाहिए ना, डॉलर स्ट्रांग होगा रुपया वीक होगा। एक टाइम था जब आज़ादी के बाद एक डॉलर की वैल्यू फोर रुपीस की होती थी और आज देखिए एक डॉलर की वैल्यू एटी फोर रुपीस के आसपास की आ गई है। तो तब से लेकर अब तक रुपया कई बार डिवैल्यू हुआ है और डिवैल्यूएशन मतलब हाथ पकड़ के रुपए को कमजोर करना। ऑटोमेटिकली अगर रुपया कमजोर हो तो वो डेप्रीसिएशन कहा जाता है। अगर ये मतलब नहीं समझ आ रहा है इन कॉन्सेप्ट का तो मैंने क्लास ली है, साठ लेक्चर ली है, कुछ तो पढ़ाया होगा सोचो इस सीरीज में, तो मैंने उन साठ लेक्चर्स में से कुछ लेक्चर्स के अंदर डीवैल्यूएशन, रीवैल्यूएशन, डेप्रीसिएशन, एप्रिसिएशन पढ़ाया है। प्लीज उनको जाके देख लीजिएगा, प्यार से बता रहा हूं, प्लीज जाके देख लेना, छोड़ना मत, आपके ही फायदे की चीज है। आगे चलें, नेक्स्ट, ये आपका प्लान हॉलिडे का टाइम रहा। इस टाइम पे कोई प्रॉपर प्लान नहीं बने। It was a time of great instability for India. हमारी देश के अंदर एग्रीकल्चर काफ़ी क्राइसिस सिचुएशन में चली गई थी, फूड शॉर्टेज बहुत बड़े लेवल पे हो गया था। आई रिपीट, फूड शॉर्टेज बड़े लेवल पे हो गया था। आपको देखने मिलेगा कि एग्रीकल्चर स्ट्रैटेजी हमने चेंज करी, ग्रीन रेवोल्यूशन को लेकर आए और उसने धीरे धीरे सुधार करना शुरू किया। इंडिया के अंदर हाई यील्डिंग वैरायटी वाले सीड्स कम टाइम में, ज़्यादा गर्मी में, कम पानी का इस्तेमाल करके भी उगने लगे और देश में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ने लगा। हमारे सांस में सांस आनी शुरू हुई, बट धीरे धीरे स्टार्ट हुआ। पहले वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया से शुरू किया, फिर साउथ इंडिया को एक्सप्लोर किया, क्योंकि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश इन एरियाज के कुछ इलाके थे जहाँ पर अमीर किसान बड़ी ज़मीनों के साथ, जिनके पास पानी अवेलेबल था, इरिगेशन अवेलेबल था, क्योंकि हमने कई सारे नहर प्रोजेक्ट शुरू करे थे, कनाल प्रोजेक्ट शुरू करे थे इंडिया के अंदर, तो पानी तो अच्छे से क्वांटिटी में अवेलेबल था ही। हमने कहा कि इस वाटर का इस्तेमाल करके let's quickly grow agriculture sector, और इकोनॉमिक स्केल अचीव होने लगा, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ने लगा, जिसका इम्पैक्ट, जिसका फायदा हमें अगले Five Year Plan में दिखा, जिसे हम कहते हैं fourth five year plan. And believe me when I say that this plan also was very difficult to manage. Reason, फिर से फेमाइन आ गया, बाप रे बाप, बैड लक पे बैड लक, और फिर से वॉर हो गई। किसके साथ? पाकिस्तान के साथ। किस बात को लेकर? बांग्लादेश को आजाद कराने के मुद्दे को लेकर, बांग्लादेश को आजाद कराने के मुद्दे को लेकर। ईस्ट पाकिस्तान था पहले बांग्लादेश, हमने कहा अमार सोनार बांग्ला कराएंगे इनको आजाद। इसके लिए हमने मुक्ति बाहिनी, जो वहां की फ्रीडम स्ट्रगल वाली ऑर्गेनाइजेशन थी, उसको सपोर्ट करना शुरू किया। यहाँ पर भी एम्बिशन बहुत बड़ा दिखा दिया। हमने सोचा कि वॉर के टाइम पे आ, हमारे देश में जब वॉर चल रही है, जब फेमाइन चल रहा है, उस टाइम पे ठीक ठाक ग्रो कर लेंगे, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं कर पाए। टारगेट था 5.6% का, हासिल हो पाया 3.3%। तो कुछ ना कुछ तो चलिए अचीव कर ही लिया हमने। ऐसा नहीं है that achievement was very poor, but it was lower than what we expected. जगह जगह सूखा पड़ता था, अकाल पड़ता था, उसको सॉल्व करने के लिए हमने ड्रॉट एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू किया। ड्रॉट एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम ये क्यों शुरू किया गया था? इंडिया के अलग अलग हिस्सों में जहाँ पे बारिश होती नहीं थी, और उस टाइम पे बारिश से क्या रिलेशन था? Agriculture was mostly rain fed. आज के टाइम पे तो आपके पास बोरिंग है, आपके पास आज के टाइम पे इरिगेशन की फैसिलिटी है, कनाल का पानी ले लेते हो, जैसे पंजाब के अंदर, जैसे राजस्थान के अंदर इंदिरा गांधी कनाल है, तो आप कनाल का फ़ायदा, कनाल के पानी का फ़ायदा ले लेते हो। बट उस टाइम पे आपको क्या लगता है, जगह जगह कनाल्स थी नहीं, उस टाइम पे रेन फेड एग्रीकल्चर पे ज़्यादा डिपेंडेंट रहना पड़ता था। ये वही टाइम था जब देश में गरीबी कम करने के लिए सरकार ने नारा दिया गरीबी हटाओ। जैसे गरीबी हटाओ का नारा तो दिया, उसके साथ साथ 1969 के अंदर 14 प्राइवेट बैंकों को रातों रात सरकार ने कहा कि आज से ये है सरकारी, मतलब देवर नेशनलाइज्ड, और पार्लियामेंट से लॉ भी पास करा लिया इसके लिए। और बस इतना ही नहीं, एक मूवी आई थी अजय देवगन की, बादशाहो नाम की, I don't remember the exact movie, उसमें दिखाया गया कि रानी है, रानी को बोला कि आज से आपको प्रिवी पर्स नहीं मिलेगा और आपका जो खजाना है सोना चांदी वो भी सरकार आपसे छीन लेगी क्योंकि वो जनता का खजाना है।
ये क्या था? क्या इस मूवी से आप रिलेट कर पाए उस टाइम पे क्या सिचुएशन हुई थी? एक्चुअली प्रॉब्लम ये थी कि जो राजा महाराजा होते थे ना, इनके पास जो टैक्स का पैसा आता था वो आम जनता का पैसा था। ब्रिटिशर्स के टाइम से वो लैंड रेवेन्यू सिस्टम, ज़मींदारी सिस्टम के तहत उनके पास काफ़ी कलेक्शन, काफ़ी पैसा आता था। कई बार लोग सर अपने राजे महाराजा रानी महारानियों को एक तरीके से गिफ्ट दे जाते थे, राइट, गिफ्ट दे देते थे, तो वो तो जनता का ही पैसा था। अच्छा, आज़ादी के बाद क्या हुआ कि राजाओं को बोला कि आपके पास जो प्रॉपर्टी है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, आपके पूर्वजों की है, तो रखो, कोई बात नहीं, आपको सरकार इंडिया के साथ जुड़ने के लिए एक पेंशन देगी, क्योंकि अब आपका राजपाट तो खत्म हो जाएगा, अब आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री का पार्ट हो गए, लोकतांत्रिक देश का पार्ट हो गए, तो आपका राजपाट तो समाप्त ना, your rule is over now, but don't worry, to take care of yourself, to take care of your family, we will be providing you with some pension. उस पेंशन को कहा जाएगा प्रिवी पर्स, उसको कहा जाएगा प्रिवी, प्रिवी मतलब जो खास होता है, पर्स, ताकि इन राजा रा-, या रानियों का, ये नवाबों का, निज़ामों का ख्याल रख सके सरकार। आज़ादी मिल चुकी थी, 1969 आ चुका था। इंदिरा गांधी जी को लगा 1947 में आज़ाद हुए थे, 20 साल हो गए इनको ये पैसा देते हुए। ये तो आम जनता के साथ आम जनता की बेकदरी है ना कि आप राजे महाराजाओं को इतना पैसा दिए जा रहे हो, उनकी जेबें भरा जा रहे हो, देश में गरीबी इतनी ज़्यादा है और आप कुछ लोगों की जेब में पैसे भरे जा रहे हो। इससे अच्छा है कि आप इस प्रिवी पर्स को ख़त्म करो और इन राजे महाराजाओं को पेंशन देना बंद करो। ये क्यों किया गया था? इक्वालिटी को बढ़ावा देने के लिए। ये क्यों किया गया था? डेवलपमेंट को लाने के लिए। प्रिवी पर्स एबॉलिश कर दिया, खत्म कर दिया। जो पेंशन मिलती थी बुढ़ापे में और नॉर्मल टाइम पर इन राजे महाराजों को, वो बंद कर दी और बोला कि खुद अपने लिए कमाओ खाओ। तभी आज के टाइम पे कई सारे हेरिटेज होटल हैं वो इन राजे महाराजों के ही होते थे। अगर आप Jaipur side, Jodhpur side, Udaipur side जाओगे, हेरिटेज होटल्स आज म्यूजियम्स हो गए, हेरिटेज होटल हो गए, वो इन राजा महाराजाओं के पैलेस ही थे, जिनको आज इन्होंने या तो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन को दे दिया, टाटा ग्रुप को दे दिया कि आप चला लो, कोई बात नहीं, जो पैसा बनेगा हमारे साथ शेयर कर लेना। तो अब मुद्दे की बात यही थी कि ये प्रिवी पर्स भी खत्म हुआ सेकंड फाइव ईयर और fourth five year plan pardon me, इस दरमियान। और क्या मेजर हाईलाइट रहे? मैंने बताया टारगेट 5.6% था, हासिल इतना ही हो पाया। एग्रीकल्चर इस टाइम पे फिर फेल हो गया था। गरीबी हटाओ का नारा है, एग्रीकल्चर ही नहीं चल पाएगा तो कैसे हटा लोगे। 14 बैंक इसके लिए नेशनलाइज की करे ताकि गरीबों को जो गांव में रहते हैं उनको एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के लिए, दलित कम्युनिटी के डेवलपमेंट के लिए लोन मिल सके, ताकि उस लोन के पैसे का फायदा उठा के देश के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट आ सके। तो ये फोर्थ Five Year Plan के मेजर मेजर हाईलाइट्स थे। हमने अपने देश के अंदर फूड ग्रेन्स का प्रोडक्शन बढ़ाना शुरू किया, बल्कि अनाज इतना ज़्यादा उगा रहे थे कि हमारे देश में पहली बार एक कॉन्सेप्ट आया। उस कॉन्सेप्ट का नाम था बफर स्टॉक, कि आज अनाज का प्रोडक्शन, फूड ग्रेन्स का प्रोडक्शन इतना ज़्यादा हो गया है कि हम आने वाले सालों के लिए थोड़ा स्टोर करके रख रहे हैं कि इनकेस कभी किसी साल बारिश कम होती है तो इस बफर स्टॉक से अनाज निकाल के इस्तेमाल करेंगे गरीबों को अनाज बांटने के लिए। तो पांच मिलियन टन अनाज का बफर स्टॉक पहली बार इंडिया में बनाया गया। क्यों? क्योंकि ये देन थी ग्रीन रेवोल्यूशन की, जिसने एग्रीकल्चर को और ज्यादा एडवांस किया था। ये हमारे फोर्थ Five Year Plan में रहा। नेक्स्ट था fifth five year plan. Fifth five year plan was a political turmoil. Fifth five year plan में राजनीतिक तौर पे बड़े बड़े संकट आए। सबसे बड़ा संकट था इमरजेंसी जो लगाई गई 1975 के अंदर और 1977 तक वो चली। सोचा था कि इमरजेंसी तो इंडिया में पाकिस्तान की वॉर के टाइम से ही चल रही थी, तो एक और इमरजेंसी कैसे? एक्चुअली पहले से एक एक्सटर्नल ग्राउंड पे इमरजेंसी चल रही थी। अगर आपने पॉलिटी अच्छे से रट ली है तो आपको आर्टिकल 352, 356, 360 के बारे में मेंशन पता होगा, आपके दिमाग में इसकी नॉलेज होगी, because you are aware of the emergency provisions. अगर नहीं तो पढ़ोगे जरूर। इमरजेंसी एक्सटर्नल ग्राउंड पे भी लगती है, इंटरनल ग्राउंड पे भी लगती है। इंदिरा गांधी जी ने 1975 से 77 में इंटरनल ग्राउंड्स में इमरजेंसी लगा दी। अभी नारा देती थी गरीबी हटाओ का, जस्टिस लाने का, एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देने के लिए। अब वो कैसे पूरा होता जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती? तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ये थी कि मोरारजी देसाई नाम के उनके एक कॉम्पिटिटर थे, वो उनकी सरकार, वो कहती थी कि मेरी सरकार को बर्खास्त करने की कोशिश की जा रही है, जहां पे मेरे पॉलिटिकल ओपोनेंट्स इलाहाबाद हाई कोर्ट और जेपी नारायण जी जैसे गांधीन एक्टिविस्ट के द्वारा मुझे हटाने की कोशिश की जा रही है। एक्चुअली क्या है, इंदिरा गांधी जी का चुनाव ही खुद रद्द हो गया था। उनका जो इलेक्शन जीत कर आई थी ना, एमपी की सीट थी, वो उनका कैंसिल हो गया। वो एमपी नहीं रही तो पीएम कैसे रह सकती हैं? कैंसिल क्यों हुआ? ये राज नारायण जी ने केस डाला था उनके खिलाफ, जो उनसे हार गए थे इलेक्शन में, ये बोलकर कि इलेक्शन के दौरान, चुनाव के दौरान इन्होंने सरकारी मशीनरी का, सरकारी ऑफिसर्स का इस्तेमाल किया है अपने लिए वोट मांगने के लिए, इस वजह से उनकी सरकार को हटा दिया गया और उनके चुनाव को रद्द कर दिया गया और सरकार हटने का खतरा था, इसलिए रातों रात राष्ट्रपति को बोल के, प्रेसिडेंट को बोल के इंटरनल ग्राउंड पे इंडिया में इमरजेंसी लगाई गई। ये था पॉलिटिकल डिबेट। 1974 से How many of you are thinking कि 1979 तक चलेगा? टेक्निकली ये 1978 में ही रुक गया था, फिफ्थ Five Year Plan के दौरान। अब फिफ्थ Five Year Plan का नारा ये था, गरीबी हटानी है, इंस्टेबिलिटी थी, हट नहीं पाई। इस टाइम पर सरकार ने इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई एक्ट में चेंज किया, जिससे सेंटर गवर्नमेंट अब बिजली बनाएगी भी और आपके घर तक ट्रांसमिट करके पहुंचाई भी, पहुंचाएगी भी। तो एनर्जी सप्लाई एक्ट या इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई एक्ट में चेंजेस लाए गए। इस टाइम पे एक और प्रोग्राम शुरू हुआ, गरीबी हटानी है, गरीबों की मिनिमम ज़रूरतें क्या होती है, रोटी कपड़ा मकान, वो पूरा करना है। उसको पूरा करने के लिए मिनिमम नीड्स प्रोग्राम शुरू किया, मिनिमम नीड्स प्रोग्राम शुरू किया ताकि रोटी कपड़ा मकान जैसी बेसिक ज़रूरतें लोगों तक पहुंचा सकें, गरीबों की बेसिक ज़रूरतें जो होती हैं वो पूरी कर सकें और मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग सुधार के अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग लोगों को दें। ये प्रोग्राम एक इकोनॉमिस्ट हैं बड़े फेमस, उनके रिकमेंडेशन के बेसिस पर शुरू किया गया, जिनका नाम था डी पी धर। धर साहब की सिफारिशों के बेसिस पर यह प्लान बना। टारगेट था 4.4%, अचीव हुआ 4.8%। हमने एक्चुअली टारगेट ही छोटा रखा था, तो अगर अचीव हो गया तो ये मत सोचिए कि हमने बहुत अच्छा कुछ किया। Target was itself very small, तो ये मत सोचना कि अरे हम तो बहुत एफिशिएंट बन गए, कॉम्पिटेंट बन गए रातों रात। इस टाइम पर हमारा टारगेट ही छोटा था। अच्छा, एक और चीज़ है, हमने अपने नेशनल हाईवे को सुधारने के लिए, सड़कों को सुधारने के लिए, राष्ट्रीय राजमार्गों को सुधारने के लिए, नेशनल हाईवेज के डेवलपमेंट के लिए इंडियन नेशनल हाईवे सिस्टम बनाया था। इंडियन नेशनल हाईवे सिस्टम बनाया था, इंडियन नेशनल हाईवे सिस्टम इस टाइम पे बनाया था, ये बात याद रखिएगा। 1978 में इसको ख़त्म इसलिए किया क्योंकि इंदिरा गांधी जी की सरकार चली गई। एक साल पहले इसको समाप्त किया। नए इलेक्टेड पीएम बने मोरारजी देसाई जी। मोरारजी देसाई काफ़ी सालों से सोच भी रहे थे, प्राइम मिनिस्टर बनने का सपना देख रहे थे और वो सपना उनका पूरा हुआ। और इसके बाद नेक्स्ट Five Year Plan आता है दो साल की गैप के बाद। मोरारजी देसाई जी के टाइम पर इंडिया में Five Year Plan के सिस्टम को थोड़ा ढीला रख दिया गया और उसके बारे में जो नेक्स्ट हमारे रोलिंग प्लान थे और sixth five year plan onwards हम कल के लेक्चर में बात करेंगे, along with talking about the most important thing, that is the LPG reforms. तो जरूर जुड़िएगा कल के सेशन में जहां पे हम LPG रिफॉर्म्स पढ़ेंगे। आशा करता हूं आपको सेशन अच्छा लगा होगा। कमेंट बॉक्स में फीडबैक जरूर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप सबको ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स में पढ़ाता रहूंगा। आपकी इकोनॉमिक्स की कंप्लीट प्रिपरेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर छोड़ दीजिएगा। UPSC प्रिपरेशन में आपको बहुत हेल्प करेगी। Take advantage of it. Do join tomorrow's lecture at 5 PM on StudyIQ IAS. My name is Vasu Katara. Take admission in UPSC batches by applying Vasu Live admission discount code. एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ क्या एडमिशन डिस्काउंट कोड है जो आपको यूज करना है, वसु लाइव। आप टेलीग्राम पे मुझसे कनेक्ट कहाँ होंगे? वसु कटारा studyiq पे। आप मुझसे सवाल कहाँ पे आके पूछ सकते हैं? टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं मुझे, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, Vasu dot Katara. Remember the name and save this playlist. पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है इंडियानॉमिक्स की। हैंड रिटन नोट्स टेलीग्राम पे है। शाम पाँच बजे क्लास होती है जो अब आपको डेली देखनी है। जब भी studyiq के कोर्सेज में एडमिशन लें कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए one discount code, that is Vasu live, only use that. Take care.